नीमच में रविवार को रामनवमी के अवसर पर आराध्या वेलफेयर सोसाइटी के सदस्यों द्वारा एसडीएम ममता खेड़े की उपस्थिति में जिला चिकित्सालय के मैटरनिटी वार्ड में भर्ती कन्या को जन्म देने वाली 11 माताओं का सम्मान किया गया। इस दौरान एसडीएम और संस्था के सदस्यों द्वारा माताओं को मोतियों की माला और नवजन्मी कन्याओं को उपहार स्वरूप बेबी किट वितरित किए गए। एसडीएम ममता खेड़े ने जानकारी देते हुए बताया कि आज भी कई क्षेत्रों में कन्या जन्म को उतने उत्साह से नहीं लिया जाता है जितना कि बेटों के जन्म को लेकर लिया जाता है। यदि सामाजिक संस्थाएँ इस प्रकार के छोटे छोटे आयोजन कर उन माताओं का सम्मान करती है जिन्होंने कन्याओं को जन्म दिया है, तो ये काफी सराहनीय कार्य है। ये हमारी सामाजिक जिम्मेदारी है। आराध्या वेलफेयर सोसाइटी द्वारा काफी अच्छा कार्य किया जा रहा है। आज नवमी का दिन है तो ये वास्तविक देवी पूजन है, जहां एक कन्या को जन्म देने वाली माता और नवजन्मी बालिका को सम्मान किया जा रहा है। इस सम्मान से उस माता को और परिजनों का भी उत्साहवर्धन होगा।
ये आराध्या वेलफेयर सोसाइटी अच्छा काम कर रही है। वास्तव में जहाँ समाज के जिन क्षेत्रों में या जिन लोगों में कन्या जन्म को अभी भी उतने उत्साह से नहीं लिया जाता, यदि हम ऐसे छोटे छोटे आयोजन करते रहे तो बेटी के जन्म को भी उतने ही उत्साह से और उत्सव के रूप में लिया जाएगा जितना कि आमतौर पे बेटों के जन्म को लिया जाता है। ये हमारी सामाजिक ज़िम्मेदारी है और ये वेलफेयर सोसाइटी बहुत अच्छे से इस काम को कर रही है। और चूँकि आज एक नवमी का दिन भी है, देवी पूजा का, तो ये एक वास्तविक कन्या पूजन है कि जहाँ हम बालिका की माँ को और उसके परिजनों को एक गौरव का एहसास दिलाते हैं कि आपके घर में बच्ची आई है तो ये प्रसन्नता का विषय है। तो मैं आप सबका बहुत अभिनंदन करती हूँ और बच्चों की माओ को बधाई देती हूँ।
भी है तो हमने ये सोचा था कि जितनी माताएँ हैं जिन्होंने बच्चियों को जन्म दिया है आज के दिन एटलीस्ट उन सबका सम्मान किया जाए ताकि एक सोसाइटी में मैसेज जाए कि बच्ची जन्मी है तो उसको भी एक उत्साह की तरह बनाया जाए। तो आज हम लोगों ने 11 ऐसी महिलाओं का सम्मान किया और बच्चों को कुछ हम लोगों ने गिफ्ट्स के तौर पे उनके कपड़े और ज़रूरी सामान दिया। Doctor Swapnil Wadhwa.
Bureau report, voice of MP Neemuch.